Hello friends, online classes YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखो general science, जिसमें अपन physics भौतिक विज्ञान का Light वाला जो टॉपिक है, इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आज हम कवर करेंगे। तो आज जिस टॉपिक के ऊपर अपन डिस्कस करेंगे वो है प्रकाश का अपवर्तन, यानी कि Refraction_of_light। फ्रेंड्स, ये टॉपिक ऐसा टॉपिक है जिससे 100% आप देखना हर एग्जाम में questions देखने को मिलते ही मिलते हैं। आपको बस ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, 5 से 10 मिनट के अंदर अंदर अपन ये टॉपिक कंप्लीट कर लेंगे। तो इस टॉपिक का कॉन्सेप्ट पूरा अच्छे से क्लियर हो जाएगा आपका, और साथ ही साथ इस टॉपिक से रिलेटेड सारे questions जो है वो मैंने इस वीडियो में कंप्लीट कवर किए हैं। तो फ्रेंड्स, क्या होता है Refraction_of_light का मतलब बताओ क्या होता है। देखो, Refraction_of_light की बात करें ना तो एक नॉर्मल कॉमन सी लैंग्वेज में समझे अपन, तो ये, ये होता है कि जब कोई Light, जैसे जब कोई Light जो है ना वो एक मीडियम से और दूसरी मीडियम में जाती है तो Light तिरछी आपतित होती है, यानी कि वो अपना जो मेन डायरेक्शन हो जाता है ना उस मेन डायरेक्शन से हटके थोड़ी ऊपर दिखाई देती है, तो उसको हम कहते हैं Refraction_of_light, यानी प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। देखो यहाँ पे वही चीज बोली गई है, अपवर्तन का मतलब क्या होता है, देखो क्या बोला है, रास्ते में आया हुआ बदलाव या फिर सीधे रास्ते से फेर देना, यानी कि जो एक्चुअल पोजीशन होती है ना उससे ऊपर दिखाई देगी। तो इसी प्रकार देखो जो प्रकाश का अपवर्तन की परिभाषा क्या होती है, मैंने आपको बता ही दिया कि जब प्रकाश की कोई भी किरण जो है किसी विरल, अ, माध्यम यानी कि रेयर मीडियम जो है उससे डेंसर मीडियम में जब प्रवेश करेगी तो वो किरण जो है ना अपना जो एक्चुअल उसका मार्ग है ना उससे विचलित हो जाती है, और उससे विचलित होकर के प्रकाश का अपवर्तन, यानी कि जैसे मान लो उसका एक्चुअल पोजीशन ये है लेकिन वो अपने मार्ग से विचलित होकर के थोड़ी ऊपर दिखाई देती है ना, तो उसको हम क्या बोलते हैं, प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिएगा ये हो गया, यहाँ पे एक मीडियम ये हो गया। अब यहाँ से जब, जैसे यहाँ से आप देख रहे हो तो ये गई प्रकाश की किरण जो है, ये मेन प्रकाश की किरण है, ठीक है। एक सेकंड रुको, इसको इरेज करती हूँ, थोड़ा सा सही से नहीं हुआ। हाँ, तो यहाँ पे देखिएगा ये है अपनी प्रकाश की किरण, जो ये आँख दिखाई दे रही है, फिर यहाँ से देखो ये प्रकाश की किरण है। अब इसका मेन जो एक्चुअल डायरेक्शन की अपन बात करें ना, तो एक्चुअल डायरेक्शन कौन सा है फ्रेंड्स, एक्चुअल डायरेक्शन तो इसका मेन डायरेक्शन तो ये है, इस जगह है ये। जैसे ये सिक्का है, ये सिक्का यहाँ पे पड़ा हुआ है, जैसा कि आपने देखो पहले डायग्राम में देखा, ये एक्चुअल कहाँ पे है, यहाँ पे पड़ा हुआ है। लेकिन ये आपको जब ये एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाएगी, जैसे यहाँ पे पानी भरा हुआ है, एक मीडियम तो ये हो गया, इस मीडियम से जब दूसरे मीडियम में गई ना तो ये अपने मेन डायरेक्शन से हट जाती है।
एक सेकेंड कहाँ गया, हाँ ये रहा, अपने मेन डायरेक्शन से हट करके ये थोड़ी ऊपर दिखाई देती है, तो इसको हम बोलते हैं प्रकाश का अपवर्तन। तो जैसे आपको किसी भी चीज पे निशाना लगाना है ना, तो ये ऊपर नहीं, थोड़ा सा नीचे से उठाना पड़ेगा, क्योंकि इसकी मेन पोजीशन यहाँ पे है और ये मेन डायरेक्शन से हट करके और थोड़ी सी ऊपर दिखाई देती है, तो यही कहलाता है प्रकाश का अपवर्तन। जैसे मान लो आपको इस मछली को निशाना लगाना है, तो फ्रेंड्स ये देखो, एक तो ये हो गया रेयर मीडियम हो गया। अब ये रेयर मीडियम से जब ये डेंसर मीडियम में Light प्रवेश कर रही है, तो इस ये जो मछली दिखाई दे रही है ना आपको, तो इस मछली का मेन डायरेक्शन तो कहाँ पे, यहाँ पे, यानी कि एक्चुअल में तो मछली यहाँ पे है, लेकिन आपको दिखाई कहाँ दे रही है, ऊपर दिखाई दे रही है, है ना, ऊपर दिखाई दे रही है। तो आपको जो निशाना लगाना पड़ेगा वो थोड़ा सा नीचे लगाना पड़ेगा यहाँ पे, क्योंकि यहाँ निशाना लगाओगे तो यहाँ पे तो एक्चुअल में है ही नहीं, वो तो दिखाई दे रही है ना आपको मेन डायरेक्शन से हट करके, पर रियल में ये यहाँ पे है, तो ये ध्यान रखना। इस तरह के questions पूछे जाते हैं। देखो इस टॉपिक से कैसे questions पूछे जाते हैं वो यहाँ पे ध्यान दो। प्रकाश का अपवर्तन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि एक डूबी हुई छड़ी जो है वो सीधी छड़, एक डूबी हुई सीधी छड़ जो है वो टेढ़ी दिखाई देती है, ये किसका उदाहरण है? तो आपका आंसर हो जाएगा प्रकाश का अपवर्तन यानी Refraction_of_light के कारण दिखाई देती है। फिर questions पूछे जाते हैं कि तारे टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं, ऐसा क्यों, किसके कारण? तो आपका आंसर होगा प्रकाश का अपवर्तन यानी Refraction_of_light के कारण तारे टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं। फिर क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि सूर्योदय, सूर्योदय के पहले और सूर्यास्त के बाद भी सूर्य दिखाई देता है, किसके कारण? प्रकाश का अपवर्तन Refraction_of_light के कारण। फिर एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि पानी में भरा बर्तन, जैसे पानी का कोई बर्तन भरा हुआ है, उसकी तली में यानी उसके बिल्कुल नीचे तली में एक सिक्का पड़ा हुआ है, तो वो सिक्का जो है ऊपर उठा हुआ दिखाई देता है, किसके कारण दिखाई देता है? Refraction_of_light यानी प्रकाश का अपवर्तन के कारण दिखाई देता है। एक क्वेश्चन ये दिखाई दे, एक क्वेश्चन ये देखने को मिलता है कि जल जो होता है ना, पानी, उसके अंदर पड़ी हुई एक मछली जो है वास्तविक जो गहराई होती है उससे कुछ ऊपर उठी हुई दिखाई देती है, तो ये भी किसके कारण दिखाई देती है? प्रकाश का अपवर्तन के कारण। तो यहाँ से हंड्रेड परसेंट फ्रेंड्स questions पूछे जाते हैं। हो सकता है आपसे ये मछली वाला पूछ ले, या फिर ये सिक्के वाला पूछ ले, या फिर पूछ दे कि तारे टिमटिमाते हुए क्यों दिखाई देते हैं, या फिर आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि भाई सूर्यास्त के पहले और सूर्यास्त के बाद भी थोड़ी देर के लिए सूर्य दिखाई देता है, ऐसा क्यों? तो ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है। ये सारी चीजें होती है Refraction_of_light के कारण, प्रकाश का अपवर्तन के कारण। तो कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो चुका है। अब बारी है इस टॉपिक से जिस तरह के questions पूछे जाते हैं उनकी।
तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन सा वो गुणधर्म है जिसके कारण पानी से भरे बर्तन में डुबोई गई जो छड़ी है वो मुड़ी हुई दिखाई देती है, मुड़ी हुई प्रतीत होती है। तो अभी अभी तो मैंने बताया था Light का जो प्रकाश का अपवर्तन यानी Refraction_of_light के कारण ऐसा होता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ये देखो इस तरह से, जैसे इसको छड़ी मान लो, ये जैसे छड़ी है एक्चुअल पोजीशन ये, अब ये छड़ी देखो यहाँ से एक्चुअल से थोड़ा सा यूँ ऊपर उठ के दिखाई देती है, तो वो वाली चीज है, ठीक है। तारे टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं किसके कारण? ऑप्शन ए कह रहा है विवर्तन के कारण, अपवर्तन के कारण, परावर्तन के कारण, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो मैंने आपको बताया है, अब तक रट जाना चाहिए कि तारे टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं प्रकाश का अपवर्तन के कारण यानी Refraction_of_light के कारण। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब प्रकाश की किरण जो है वो एक मीडियम से, ध्यान देना, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो इसकी आ, किस पर क्या प्रभाव पड़ता है ये बताना है। ऑप्शन ए कह रहा है तरंग दैर्ध्य समान बनी रहती है, या फिर ऑप्शन बी कह रहा है फ्रीक्वेंसी आवृत्ति समान रहती है, या फिर ऑप्शन सी कह रहा है तरंग दैर्ध्य बढ़ जाती है या फिर आवृत्ति बढ़ जाती है। तो जब भी प्रकाश की किरण एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो इसकी जो आवृत्ति है ना वो समान बनी रहती है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है, तरणताल वास्तविक गहराई से कम गहरा दिखाई देता है, इसका कारण बताओ। आवर्तन, परि ये प्रकीर्णन, परावर्तन या फिर व्यक्तिकरण। तो फ्रेंड्स ये होता है आवर्तन के कारण होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए, छोटा सा टॉपिक था, इस टॉपिक का पूरा कॉन्सेप्ट भी हमने क्लियर कर लिया है। साथ ही साथ इस टॉपिक से रिलेटेड जिस तरह के questions एग्जाम में देखने को मिलते हैं वो सारे questions भी हमने कवर कर लिए हैं। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दो ताकि हमारा वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगा, तो आपकी तरफ से वो हमारे लिए बहुत बड़ी हेल्प होगी। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकॉन पे क्लिक कर ले ताकि जो भी हम वीडियो डालेंगे उसके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। Thank you for watching this video.